किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। कल जो मैंने 385.2 जो वीडियो बनाई थी mycorrhiza पर, और उसमें ये दिखाने की कोशिश की थी कि अगर आप विभिन्न उत्पाद बाजार से खरीदते हैं, किसी भी कंपनी का mycorrhiza खरीदते हैं, तो आपके लिए क्या जानना जरूरी है। इस वीडियो को इतना सराहा कि मुझे इसकी बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। मैं धन्यवाद करता हूं अपने सभी किसान साथियों का, और उसमें जितने भी सवाल पूछे हैं सभी के सभी लगभग इतने अच्छे प्रश्न हैं कि मैं सोचने लगा कि आज मैं इसमें इन सभी सवालों के उत्तर दूंगा। किसान साथियों, जो आप ये mycorrhiza लेते हैं, इसमें जो मैं बताने जा रहा हूं वो पहला बिंदु ये बताऊंगा कि जो आप mycorrhiza अप्लाई करते हो वो किस प्रकार करें और किस प्रकार करने से सबसे अधिक फायदा होता है। आप सभी जानते हैं कि ये जड़ के साथ में कार्य करता है, यानी जब इसका संपर्क पौधे की जड़ के से आता है तो ये जड़ से भोजन लेता है और अपनी वृद्धि करता है, और जब इसकी वृद्धि होगी तो ये जमीन से पोषक तत्व लेकर पौधे को देता है। इसे हम सहजीवी संबंध कहते हैं। इसका अर्थ यह हुआ कि जो मैंने बताया था कि जितनी भी कम से कम दूरी हो वो बीज या जड़ से इसकी दूरी कम से कम होनी चाहिए। अब यह कैसे संभव है? सबसे पहले आप कोशिश करिए कि जब आप कोई भी बीज बो रहे हैं, मैं सिर्फ बीज से शुरू करता हूं, जैसे व्हीट है, चना है, तो आप उस बीज को mycorrhiza से उपचारित करें। जो मैंने 100 ग्राम वाला mycorrhiza बताया था, उस mycorrhiza में से 2 ग्राम लीजिए और उतने पानी में घोलिए जितने में कि 1 किलो बीज पूरी तरह से एक लेप बनकर उस बीज के ऊपर आ जाए, और उसे रात भर रख दीजिए। इसे कहते हैं कि हमने बीज का उपचार कर लिया। ये सबसे अच्छी बात है। इसमें आपको क्या सावधानी रखनी है? ये सावधानी रखनी है कि उस बीज पर कोई भी इंसेक्टिसाइड या फंगीसाइड जो कि केमिकल होते हैं उसका लेप नहीं होना चाहिए। अगर किसी भी बीज पर जो आप बो रहे हैं पहले से किसी इंसेक्टिसाइड यानी और पेस्टिसाइड या फंगीसाइड का लेप लगा हुआ है, तब ये कार्य नहीं करेगा। तो ये आपको ध्यान रखना है।
तो पहला जो हमारा प्रेफरेंस है वो ये है कि हम इससे बीज उपचार करें जिनके हम बीज बो रहे हैं। अगर आप गन्ना बो रहे हैं तो गन्ने की जो आंख होती है, जिसे हम काछी बोलते हैं, जो पोर्शन होता है, कोशिश करें उसे भिगोकर लगाएं आप। अगर ये संभव नहीं है आपके लिए कि आप बीज उपचारित नहीं कर सकते, तो दूसरा उपाय क्या है वो मैं आपको बताता हूं। तो mycorrhiza को चूंकि इसकी मात्रा बहुत है, मान लीजिए आपके पास 100 ग्राम है जो कि एक एकड़ में प्रयोग करना है, तो इसमें कुछ आप वर्मी कंपोस्ट मिला लीजिए, इतना वर्मी कंपोस्ट मिला लीजिए कि आपका एक एकड़ कवर हो जाए और उसमें इसको अच्छी तरह मिलाइए। और जो बीज है, बीज की साथ साथ में इसको डालिए, या जहां से खरीद रहे हैं उनसे पूछिए कि हम इसमें क्या मिलाएं, कौन सा पाउडर मिलाएं। जैसे कि आप मशीन से गेहूं बो रहे हैं, अगर आप बीज उपचारित नहीं कर पाते तो जो आपका खाद है, हमारे यहाँ क्या करते हैं कि जो गेहूं बोने वाली मशीन होती है उसके एक हिस्से में खाद डालते हैं जो नीचे जाता है, उसके ऊपर बीज जाता है और फिर वो मिट्टी दोनों के ऊपर हो जाती है। तो जो खाद की साथ है, जो आप डाई डालते हैं या एनपी के बारह बत्तीस सोलह डालते हैं, जो भी मिलाकर डालते हैं, जो केमिकल फर्टिलाइजर होता है, उसकी साथ में mycorrhiza को थोड़ा खाद में मिलाकर या वर्मी कंपोस्ट में मिलाकर थोड़ी संख्या ज़्यादा कर लीजिए और उसको छोड़ दीजिए। तो जो बीज है उसके साथ साथ ये भी गिरता चला जाएगा और नीचे रहेगा। जैसे ही आपके दाने में अंकुरण होगा तो जड़ सबसे पहले mycorrhiza के पास पहुंचेगी और mycorrhiza तेजी से बढ़ेगा और वो जितने भी तत्व हैं उसको उपलब्ध कराएगा। अब मान लेते हैं कि अगर ये भी आप नहीं कर पाते हैं तब क्या होगा। जब आप खेत का पुलाव करते हैं, यानी गेहूं बोने से पहले खेत पड़ा है, उसमें आप जो है ना पानी देते हैं, तो आप ये काम करिए कि एक क्विंटल वर्मी कंपोस्ट लीजिए, एक एकड़ के लिए मैं बता रहा हूं, उसमें आप ट्राइकोडर्मा मिलाइए, सूडोमोनास मिलाइए, बेसिलस सबटिलिस मिलाइए। अगर आपने इनको मल्टीप्लाई किया है तो कर लीजिए तीन हिस्से बनाकर। और जब जमीन में डाल रहे हैं तो इसमें लास्ट में अपना 100 ग्राम mycorrhiza भी मिला दीजिए। जब इसमें अच्छी तरह मिल जाएगा तो पूरे खेत में इसे छिटका मारिए और छिटका मारने के बाद इसमें थोड़ा टीलर चलाकर आप इसमें पानी दीजिए, इसे कहते हैं पुलाव। जब ये जुताई के लायक होगा, इसे हम बातर बोलते हैं कि खेत बातर आ गया हमारा। जब आप इसको बोने के लिए तैयार करेंगे तो ये काफ़ी खेत में फैल जाएंगे और जब आप गेहूं बोएंगे, चाहे आप बखेर कर बो या उससे बो, मशीन से बो, तो कहीं ना कहीं इसकी जड़ ये जड़ों के आसपास होगा, लेकिन उतना पास नहीं होगा जितना कि आप बीजोपचार में करेंगे। अगर इसके साथ में बीजोपचार करेंगे तो आपको उत्तम रिजल्ट मिलेंगे। ये तो हुई बीजोपचार वाली बात। दूसरी बात ये हुई कि जैसे धान है आपका, अब आप धान की या सब्जियों की जितनी भी फसल होती है तो आप एक छोटा ड्रम लीजिए, उसमें आप पानी लीजिए, उस पानी में थोड़ा वर्मी कंपोस्ट मिलाइए और mycorrhiza भी मिला दीजिए। और जैसे ही आपकी जो भी पौध है उसमें डुबोइए उसकी जड़ों को, और थोड़ी देर के लिए दो तीन मिनट के लिए रखिए और उनको निकाल कर रोपित करिए, तो इसके कण कहीं ना कहीं जड़ों से चिपक जाएंगे। और जब आप इसे रोपित करेंगे तो जैसे ही में जड़ें चलेंगी तो ये अपना काम करना शुरू करेगा, तुरंत ही एक्टिव हो जाएगा और इसके आपको बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे। अगर मान लीजिए ये दोनों काम भी आप नहीं कर पाते और आपने खेत में बो दिया और ये पानी के साथ में हमें देना है, तो जो सब्जी वाले भाई हैं अगर उनके पास ड्रिप है तो इसे पानी में घोलिए और ड्रिप में चला दीजिए। लेकिन ध्यान ये रखना है कि उस टाइम पौधे की जड़ें चल पड़ी होनी चाहिए, जड़ आ जानी चाहिए उसमें। अगर आपने बीज बोया है कोई और फिर ड्रिप से दे रहे हैं तो पौधा थोड़ा सा बड़ा हो जाना चाहिए, उसकी थोड़ी जड़ें निकल आनी चाहिए। और अगर वैसी ही पौध है, पहले नहीं दे सके किसी कारण से, तो आप ड्रिप से दीजिए। जैसे ही ड्रिप का पानी जड़ों के पास पहुंचेगा और वो काम करना शुरू करेंगे। ये हुई ये तीन मेथड। अब इसमें कुछ भाइयों ने पूछा है कि क्या हमें किसी के साथ मिला सकते हैं। आपको ये बहुत अच्छी तरह ध्यान रखना है, इसे किसी भी केमिकल के साथ नहीं मिलाना है। जब मेरा केमिकल से मतलब है तो कोई भी पेस्टिसाइड या फंगिसाइड के साथ नहीं देना है। अगर आप ड्रिप से दे रहे हैं तो कोई भी जो घुलनशील फर्टिलाइजर है उसकी साथ न दें, कम से कम 10 दिन का अंतर रखें। ये बात आप गांठ बांध लीजिए। खेत में देना है, जितने भी biofertilizer हैं, बायो बायो कंट्रोल एजेंट्स हैं, सबके साथ मिलाकर दीजिए, इसमें कोई भी परेशानी नहीं है। अगर वो biofertilizer हैं तो ये आपको देखना है कि क्या ये biofertilizer है। कुछ भाई कुछ भी पूछ लेते हैं कि इसे मट्ठे में मिलाकर दे सकते हैं, इसे डब्ल्यूडी के साथ दे सकते हैं, मेरा इनसे नहीं है। biofertilizer का मतलब है कि जिनकी संस्तुति फर्टिलाइजर कंट्रोल ऑर्डर में की गई है, ये तो हुई इसकी बात। अब कुछ भाइयों ने मिलाया कि त्यागी जी आपने ये तो बता दिया और हम इसे खरीदे कहाँ से। किसान साथियों, मैं मेघधनुष का जो mycorrhiza है पिछले तीन वर्ष से यूज प्रयोग कर रहा हूँ, बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं आपके। मैंने दो कंपनियों से बात की है, एक है आर जाल, जिनका प्रोडक्ट है आर जाल, और ये ग्रीन अर्थ है, और इसके जो प्रोपराइटर हैं वो हैं प्रदीप गुप्ता जी। उनका नंबर मैं आपको स्क्रीन पर दे रहा हूं, आप उन्हें व्हाट्सएप करिए। जो नाग, ये नागपुर के रहने वाले हैं, इनका 100 ग्राम का है, बहुत ही सर्टिफाइड mycorrhiza है। ये आपको बाई पोस्ट भी भेजेंगे और बिल्कुल कोई भी डेट एक्सपायरी का चक्कर नहीं होगा। ऐसा नहीं होगा कि आज इन्होंने बनाया और एक साल तक वो दुकान पर रहा, तो सीधा आपके पास आएगा। और दूसरे हैं तुषार भाई पटेल। तुषार भाई पटेल मेघधनुष biofertilizer के हैं, उनको भी आप, उनका नंबर मैं दे रहा हूं, आप व्हाट्सएप करिए। यहाँ आपको अगर इनको लेते हैं तो दो फायदे होंगे। पहला फायदा ये होगा कि अगर मेरी वीडियो का स्क्रीनशॉट, जो मैं इसका प्रोडक्ट दिखा रहा हूं, ये आप व्हाट्सएप के साथ भेजेंगे तो आपको यहाँ से डिस्काउंट मिलेगी। दूसरा फायदा ये होगा कि आपका mycorrhiza से संबंधित कोई भी प्रश्न होगा तो आप उनके इन नंबरों पर व्हाट्सएप करिए और ये आपको उसका उत्तर देंगे और आपकी संतुष्टि करेंगे। ये हुई आपको mycorrhiza खरीदने की। बाकी इच्छा आपकी है, आप कोई सा भी ले लिए। मैंने कल पूरी एनालिसिस कर आप लोगों को बता। अब आते हैं अंतिम बात पर। आपको mycorrhiza का फायदा मिला या ना मिला, ये रंग देखकर मत जानिए। आप कैसे जानेंगे कि आपको mycorrhiza का फायदा मिला? किसान साथियों, आप मान लीजिए एक एकड़ या एक बीघा ही मान लीजिए आप उसमें mycorrhiza डाल रहे हैं, गेहूं बो रहे हैं, चना बो रहे हैं, उसमें से कुछ हिस्सा ऐसा रख लीजिए कि जिसमें आप mycorrhiza नहीं देंगे, ना बीज उपचारित करेंगे, ना ऊपर से देंगे, किसी भी प्रकार नहीं देंगे। तीस दिन के बाद आप दोनों जगह से पौधे उखाड़िए, उनकी जड़ों को देखिए और वो आपको इस प्रकार दिखाएंगे कि जैसे मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं, और आप स्वयं जान जाएंगे कि mycorrhiza देने से जो हम VAM है, यानी वेसिकुलर आर्बस्कुलर mycorrhiza है, ये फंगी है, इसको देने से जो जड़ों में है गुच्छा ज़्यादा है और जड़ें लंबी है और इससे आपको फ़ायदा होगा। किसान साथियों, ये थी मेरी mycorrhiza पर मेरी तरफ से अंतिम प्रस्तुति। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे अवश्य बताएं। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे।